अस्सलाम वालेकुम Pyare dosto, हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, जिन्हें ख्वाजा गरीब नवाब के नाम से भी जाना जाता है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती इस्लाम धर्म के एक ऐसे सूफ़ी संत रहे हैं जिन्होंने इस्लाम के सूखते दरख्त को फिर से हरा भरा किया, जिनके मानने वालों की एक विशाल संख्या, जिनको इस्लाम धर्म के लोग ही नहीं, हिंदू, सिख आदि अन्य सभी धर्मों के लोग मानते हैं। दोस्तों, राम मंदिर उद्घाटन के बाद देखें khawaja ka Karishma। जी हाँ दोस्तों, ख्वाजा हिंद के राजा का करिश्मा एक ऐसा करिश्मा जो जिन्नात के बीच हुआ। दोस्तों, देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। इस समय पूरा भारत ram mandir uddghatan की खुशियां मना रहा है, खास करके सनातन धर्म के लोग, हिंदू धर्म के लोग। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ हो या देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सब ram mandir uddghatan के लिए गए हुए हैं। जगह-जगह पर इसके लिए तैयारी की गई। पूरे उत्तर प्रदेश, पूरे अयोध्या को सजाया गया। योगी आदित्यनाथ कई बार इसका जायजा लेने के लिए गए। इधर जो भक्त थे राम मंदिर के उद्घाटन को लेकर जगह-जगह जलसा जुलूस कर रहे थे, खुशियां बना रहे थे। तो इसी बीच दोस्तों, ख्वाजा के दीवानों के लिए ये शानदार वीडियो लेकर मैं आपके सामने आई हूँ। अगर आप भी ख्वाजा के दीवाने हैं तो दोस्तों हक मोइनिया लिखकर कमेंट करें। दोस्तों चलिए सुल्तान उर हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती का एक सनसनीखेज वाक्य आज आप लोगों के सामने लेकर आती हूँ दोस्तों, जिसको सुनकर यकीनन हर एक दीवाना झूम उठेगा। और सुल्तान उर हिंद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह का वो मर्तबा है दोस्तों कि मुस्लिम तो मुस्लिम, गैर मुस्लिम भी उनके दीवाने हैं, हिंदू भी उनके दर पर जाते हैं, मुस्लिम भी उनके दर पर जाते हैं। बल्कि दोस्तों कहा जाए कि अल्लाह के वलियों का जो दरबार है दोस्तों, हिंदू मुस्लिम एकता का सबसे बड़ी मिसाल है, क्योंकि हर दरबार में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्म के लोग जाते हैं और अल्लाह के वलियों का दरबार हिंदू मुस्लिम एकता का पैगाम देता है, अमन देता है। चलिए दोस्तों वीडियो का आगाज़ करते हैं। Pyare dosto, रब की बारगाह में हम दुआ करेंगे कि अल्लाह जितने लोग इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं उनके राज़ी रोज़गार में बेपनाह बरकतें अता फरमा, और अगर उनके माँ बाप दुनिया में ज़िंदा हैं तो उन्हें लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, उनकी उम्र को दराज कर दे, बढ़ा दे। और जिनके माँ बाप में से कोई भी या रिश्तेदार कोई भी उस दुनिया को छोड़कर चला गया है, या अल्लाह उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मुकाम अता फरमा। आमीन सुम आमीन।
अल्लाह ताला दोस्तों सुल्तान उल हिंद ख्वाजा गरीब नवाब, ये वाक़या ख्वाजा गरीब नवाब के बचपन का वाक़या है, जब ख्वाजा हिंद के राजा सुल्तान उल हिंद के सर से उनके वालिद का साया उठ गया। उनके हिस्से में दोस्तों एक बगीचा, जो कि कहा जाता है कि फलों का बगीचा था, वो फलों का बगीचा उनके हिस्से में आया, जिनकी निगाहबानी, देख रेख, बागबानी ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह करते थे। अभी ख्वाजा हिंद के राजा, अभी अभी उनकी उम्र बहुत ज़्यादा नहीं थी, अपने बाग में जाते और क्या करते। दोस्तों, कुरान से किस कदर लगाव था मेरे ख्वाजा का, हम सबके ख्वाजा का, कि जब काम करने के लिए जाते थे उस समय भी कुरानी मुक़द्दस को ले जाया करते थे। तो दोस्तों, अगर आप भी ख्वाजा के दीवाने हैं तो कुरान मुक़द्दस को अपने साथ रखें। काम हो, देर हो, लहर हो, बाहर हो, हर जगह कुरान को रखें। दोस्तों, जब भी मौका मिले उसको पढ़ा करें, क्योंकि ख्वाजा गरीब नवाब को जब मौका मिला करता था तो वो भी कुरानी मुक़द्दस की कसरत से तिलावत किया करते थे। बहरहाल दोस्तों, बगीचे में जाकर ख्वाजा गरीब नवाब कुरानी मुक़द्दस की तिलावत करते तो कुछ दिनों के बाद ख्वाजा गरीब नवाब ने ये देखना चालू किया। उनको ये महसूस हुआ, वो बगीचे में तो आते हैं लेकिन उनके आने से पहले कोई झाड़ू लगा देता है, बगीचे की साफ़ सफाई कर देता है, यहाँ तक कि पत्ता पेड़ से गिरने से पहले ही कोई उसको उठा लेता है, साफ़ सफाई भी हो जाती है, पानी वगैरह भी पड़ जाता है। और फिर ख्वाजा गरीब नवाब क्या थे, वहाँ जाकर कुरानी मुक़द्दस को पढ़ते रहते और कुरानी मुक़द्दस वो पढ़ते तो मानो हर तरफ कुरानी मुक़द्दस की आवाज़ एक ऐसी एक घंटा छा जाती दोस्तों कि हर इंसान झूमने पर मजबूर हो जाता। कुछ दिनों के बाद ख्वाजा गरीब नवाब को यह एहसास हुआ, कुछ तो बात है कि मैं जब भी यहाँ पर आता हूँ, मेरे आने से पहले कोई यहाँ की सफाई कर देता है, कोई पानी डाल देता है, तो कोई हर काम मेरा कर देता है, आखिर ये क्या है। एक बार क्या था, ख्वाजा गरीब नवाब ने आवाज़ देकर कहा कि सुनो, तुम लोग जो कुछ भी कोई भी हो, तुम लोग यहाँ पर हाजिर हो जाओ। मैं जानता हूँ कि यहाँ पर कोई और है जो मेरे कामों को कर देता है, तुम जो भी हो यहाँ पर हाजिर हो जाओ। अब क्या था दोस्तों, उनको इतना कहना था कि उस बाग से तीन चार जिन्नात उतरते हैं और ख्वाजा गरीब नवाब के सामने हाजिर हो जाते हैं। वो जिन और कहते हैं कि हुजूर ये सच है कि आपका काम हम ही करते हैं, क्योंकि हुजूर आप जो कुरान मुक़द्दस पढ़ते हैं उस कुरान मुक़द्दस को सुन सुन कर हम लोगों ने अपने कुरान पढ़ने के तरीके को सुधार लिया है और इसीलिए हुजूर हम यहाँ पर आकर आपके कुरान सुनते हैं और हम आपसे कुरान पढ़ना का एक तरीके से सीखते हैं और क्योंकि हम लोगों ने आपसे सीखा है कुरान मुक़द्दस को पढ़ना कैसे पढ़ा जाता है, कैसे दुरुस्त किया जाता है, इस लिहाज से आप हमारे उस्ताद हैं और हम आपके शागिर्द हैं।
तो शागिर्द होने के नाते हम लोगों को ये कैसे गवारा होगा कि हमारा उस्ताद आकर काम करे, हमारा उस्ताद आकर झाड़ू लगाए, हमारा उस्ताद आकर बागवानी करे। इसीलिए हुजूर आपके आने से पहले यहाँ की साफ़ सफाई हम कर देते हैं, यहाँ जो भी काम होता है वो हम कर देते हैं, क्योंकि हम लोगों को ये कबूल नहीं कि हमारा उस्ताद आकर ये काम करे। और हम ये चाहते हैं कि आपके काम को हम कर दें और आपसे हम कुरान मुक़द्दस सुना करें। आप जब भी कुरान मुक़द्दस पढ़ते हो तो हम कुरान मुक़द्दस को सुनते हैं और याददाश्त को मजबूत करते, हम अपने कुरान मुक़द्दस के पढ़ने के तरीके को सही करते हैं। तो दोस्तों ये है जलवा ख्वाजा गरीब नवाब का, ये जलवा ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाहि अलैह का कि इंसान तो इंसान बल्कि जिन्नात भी ख्वाजा गरीब नवाब से कुरानी मुक़द्दस सीखते हैं दोस्तों। और सुल्तान उल हिंद का मुर्तबा ये है दोस्तों कि उन्हें जिन्नातों ने कहा है कि जब तक हम रहेंगे आप हमारे उस्ताद हैं और हम आपके दरबार की दरबानी करते रहेंगे। Pyare dosto, आज भी लोग कहते हैं, आज भी ये रिवायत मिल जाती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का वाक्य कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।